मध्य प्रदेश के उज्जैन के कालीघाट स्थित कालिका माता के प्राचीन मंदिर को गढ़ कालिका के नाम से भी जाना जाता है। देवियों में कालिका को सबसे महत्वपूर्ण माना गया है। गढ़ कालिका के मंदिर में मां कालिका के दर्शन के लिए रोज हजारों भक्तों की भीड़ जुटती है। मान्यता यह है कि तांत्रिकों की देवी कालिका के इस चमत्कारिक मंदिर की स्थापना महाभारत काल में हुई थी, लेकिन मूर्ति सतयुग के काल में रखी गई। बाद में इस प्राचीन मंदिर का जीर्णोद्धार सम्राट हर्षवर्धन द्वारा किए जाने का उल्लेख मिलता है। गढ़ नामक स्थान पर होने के कारण इस मंदिर का नाम गढ़ कालिका हो गया।
अपना शुभ नाम बताइए सबसे पहले।
मेरा नाम घनश्याम शर्मा जी है। ये है महालक्ष्मी है, ये महाकाली है, माँ सरस्वती है, तीन देवी है। ये कवि कालिदास ने इस स्थान पे बैठकर तपस्या करी थी। माँ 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 चिल्लाता चिल्लाता कई वर्ष हो गए थे, कई समय हो चुका था। तो महाकाली प्रकट हुई और कवि कालिदास को दर्शन दिए और कवि कालिदास ने दर्शन लेके माँ का आशीर्वाद लेने गया। माँ से बोला, माँ मेरे को इतना धन दौलत है कि विश्व में मेरा नाम चले। माँ ने बोला, बेटा आज ही मांगना है, कल दोबारा फिर मांगना आएगा तो देने वाली नहीं हूँ। तो माँ से बोल दिया, माँ ना धन चाहिए ना दौलत चाहिए, कुछ नहीं चाहिए माँ, माँ मेरे को इतना दे कि विश्व में मेरा नाम चले। तो माँ ने आशीर्वाद दिया। आज विश्व में कवि कालिदास का जो नाम चला है वो नाम इस जगह चला है। इसको हम बोलते हैं शक्तिपीठा उज्जैनी महाकाली, कालिदास की इष्ट देवी स्वयंभू है। सती माता का होठ गिरा तो महाकाली प्रकट हुई।
इसका इतिहास कितना पुराना, कितने वर्ष पुराना मंदिर माना जाता है ये?
ये इतिहास तो बहुत पुराना है, हजारों वर्ष पुराना है। जो प्रजापति दक्ष ने यज्ञ रचा था, सती का यज्ञ में भस्म हुई थी। शिव जी ने शिव कांडो स्त्रोत बोल के सती को यज्ञ कुंड में से बाहर निकाल के कंधे पर डाला था और कंधे पे डाल के ब्राह्मण की परिक्रमा पर लगाई थी। जहाँ जहाँ विष्णु भगवान चक्र चालू करने सती का अंग काटा, जहाँ जहाँ गिरते गए उमा माता जी प्रकट हुई। तो यहाँ पे होठ गिरा तो महाकाली प्रकट हुई।
तो यहाँ पे सालाना कोई विशेष मेला या उत्सव भी होता है?
ये हमारे यहाँ पे नवरात्रि में बहुत बड़ा उत्सव होता है। 9 दिन तक माता जी का श्री सूक्त से अभिषेक पूजन करते रहते हैं। श्रृंगार 9 दिन तक चढ़ता है। दशहरे के दिन हमारे यहाँ पर माँ का जवारे झंडे करने जाते हैं। उसके बाद में हमारे यहाँ पे भंडारा होता है माता जी का। साल भर में 2 बार भंडारा होता है।
धन्यवाद।
अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक व शेयर अवश्य करें। हमारे अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।